हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फ्रेंड में। दोस्तों आज की video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज की video में लाइव प्रूफ मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपने OnePlus Nord C E two Lite के फ़ोन में display fingerprint lock कैसे लगाएंगे। आप अपने फ़ोन को लॉक करके display fingerprint के द्वारा अनलॉक कर सकते हैं। आपके अलावा आपके फ़ोन को कोई भी अनलॉक नहीं कर सकता। मैं सब कुछ आपको लाइव दिखाऊंगा, इसलिए video के एंड तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा क्या कैसे करना है। सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी लॉक लगा है सब कुछ आप लोगों को हटा देना है। इसके बाद यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद इस एप्लीकेशन को आप लोगों को डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने से पहले आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं, इस एप्लीकेशन को आप लोग देख लीजिए और video को आपको लाइक करना है डाउनलोड करने से पहले, और कमेंट बॉक्स में आपको कोई अच्छा सा कमेंट कर देना है। इसके बाद हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे वॉलपेपर का ऑप्शन है, वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अनेबल परमिशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे परमिशन मांगेगा, तो यहाँ पे टच लॉक स्क्रीन की परमिशन देनी होगी। सबसे नीचे जाएंगे, टच लॉक स्क्रीन वहीं एप्लीकेशन मिलेगा, यहाँ पे नीचे देख सकते हैं। इसको हम यहाँ से ऑन कर देंगे। यहाँ पे बहुत से एप्लीकेशन को परमिशन नहीं मिली है, लेकिन हमें टच लॉक स्क्रीन को ऑन कर देना है। इसके बाद फिर से आपको क्लिक करना है, यहाँ पे टच लॉक स्क्रीन को फिर से आप लोगों को ऑन कर देना है। इसके बाद जब आप लोग बैक आएंगे, वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे, वन टैप करेंगे, अलाउ के ऑप्शन पर परमिशन हो जाता है। इसके बाद फाइनली आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे बहुत से वॉलपेपर आप लोगों को दिखाई देंगे, तो दोस्तों घबराने की जरूरत नहीं है, मैं आपको वॉलपेपर डाउनलोड करना नहीं बता रहा हूँ, display fingerprint lock लगाना बताऊंगा, लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, सब कुछ। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप लोगों को किसी भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद इस पूरे display में किसी भी एक स्थान पर आपको चार बार क्लिक करना होगा। कहीं भी किसी भी एक स्थान पर चार बार क्लिक कर सकते हैं। एग्जाम्पल देख सकते हैं, मैं यहाँ पे चार बार क्लिक करता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमने चार बार क्लिक किया है, फिर से चार बार क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे पिन सेट करना होता है। चार अंकों का कोई भी पिन आप लोग यहाँ से इंटर कर दीजिए। इसके बाद उसी पिन को आप लोग दोबारा इंटर करके कंफर्म कर दीजिए। इसके बाद सेलेक्ट और क्वेश्चन का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। कोई भी एक आप लोगों को सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे उसका आंसर अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं, one two three four A B C D अपना नाम कुछ भी लिखना चाहते हैं यहाँ पे कुछ भी लिख दीजिए। इसके बाद सबमिट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा, जो भी आपने वॉलपेपर चूज किया होगा उसी वॉलपेपर के अकॉर्डिंग आप लोगों को अलग अलग स्टाइल में अलग अलग थीम देखने को मिलती है। जो भी थीम आप लोगों को पसंद आ रही है उस थीम पर आप लोगों को क्लिक करना है। यस का ऑप्शन दिखाई देगा, यस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे यस के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब इस एप्लीकेशन में हमें कुछ भी नहीं करना है। फाइनली इस एप्लीकेशन को हम लोग कट करेंगे, अपने फ़ोन को लॉक करेंगे और लॉक करने के बाद लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने display fingerprint के द्वारा अनलॉक करके आप लोगों को दिखाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं हम अनलॉक करते हैं, स्विप टू ओपन वाला लॉक लगाया जो कि हाँ आपके भी फ़ोन में होगा। स्विप टू ओपन वाला आप भी लॉक लगा लीजिए। जैसे आप स्विप करेंगे यहाँ पे आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा, बल्कि डिस्प्ले fingerprint मांगेगा। कोई भी कहीं भी टच करेगा आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे आपने चार बार क्लिक किया था वहीं पर दो बार लगातार क्लिक करेंगे आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और चाहें तो आप अपने फ़ोन में फेस लॉक लगा सकते हैं, जिससे कि जब आप दो बार क्लिक करेंगे तभी आपका फ़ोन अनलॉक होगा, बाकी और कोई क्लिक करेगा तो आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। दोस्तों अगर आपको video पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।